हेलो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने अभी तक अपनी पिछली कक्षाओं में फलन के बारे में बात करी थी। अब इस क्लास के अंदर हम शुरुआत करेंगे हमारे कैलकुलस के सेकंड चैप्टर के लिए, जो कि है प्रतिलोम वृत्तीय फलन या इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या इनवर्स सर्कुलर फंक्शन। ठीक है, प्रतिलोम वृत्तीय फलन या प्रतिलोम त्रिकोणमितीय जो त्रिकोणमितीय फलन है, यह किनका इनवर्स होगा? ये sine x, cos x, tan x यानी जो त्रिकोणमितीय अनुपात है उनका प्रतिलोम होने वाला है। अब यहां पर पहला सवाल यह उठता है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो त्रिकोणमितीय फलन होते हैं वह आवर्तीय फलन होते हैं, और आवर्तीय फलन जो होते हैं वह क्या होते हैं, वह आवर्त का जो त्रिकोणमितीय फलन होते हैं वो क्या होते हैं, आवर्त आवर्तीय फलन होते हैं, और आवर्तीय फलन इन्वर्टिबल नहीं है, उनका प्रतिलोम ज्ञात नहीं किया जा सकता यदि उनका पूरा प्रांत हमें दिया जाए। लेकिन हमने यह भी सीखा था कि यदि कोई फलन आपका बहु एकाकी है और अंतक्षेपी है तो आप उसके प्रांत को और सहप्रांत को छोटा करके या उसको रेस्ट्रिक्ट करके क्या कर सकते हैं, उस फलन को एकाकी और आच्छादक बना सकते हैं। यहां जो हमने इनवर्स की बात करनी है वहां पर भी हमें क्या करना पड़ेगा, रेस्ट्रिक्शंस करना पड़ेगा। तो हम पहले शुरुआत करें। हमारा चैप्टर है प्रतिलोम वृत्तीय फलन या inverse trigonometric function, inverse trigonometric function. ठीक है, यहां हम बात किसकी कर रहे हैं, यहां हम बात कर रहे हैं साइन इनवर्स एक्स की, ठीक है, कॉस इनवर्स एक्स की, टेन इनवर्स एक्स की। तो अगर हमें इनकी बात करनी है तो हमको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि प्रतिलोम फलन कब निकाले जाते हैं। तो हम जानते हैं कि प्रतिलोम फलन कब निकाले जाएंगे, जब वो एकाकी और आच्छादक हो। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा आइडिया ले लेते हैं कि ये क्या है। यहां हम बात करने वाले हैं साइन इनवर्स एक्स की, ठीक है, कॉस इनवर्स एक्स की, टेन इनवर्स एक्स की, ठीक है ना, इस तरह के जो अपने आएंगे इनको बोलते हैं। ठीक है, साइन इनवर्स एक्स को हम ऐसे भी लिख सकते हैं arc sine x. Arc sine x का मतलब क्या होता है कि ये साइन इनवर्स एक्स है। ठीक है, अच्छा, अब हम यहां समझे पहली बात कि अगर मैं आपको एक फलन देता एफ कहां से कहां तक, मान लीजिए रियल नंबर से लेकर रियल नंबर दे देता, और मैं आपसे बोलता कि चलिए एफ ऑफ एक्स बराबर साइन एक्स ले लेते हैं। ठीक है, तो आप बोलते हैं कि सर ये जो फलन है साइन एक्स, ये आपका मैनी वन फंक्शन है क्योंकि ये आवर्तीय फलन है, और साथ ही साथ ये इंटू है। क्यों इंटू है? क्योंकि sin x का जो परिसर आता है वो माइनस एक से एक आएगा, और जो आपका यहां पर सप्रांत दे रखा है वो क्या दे रखा है, मैंने मैंने रियल नंबर दे रखा है। इसका मतलब मेरा परिसर सप्रांत का उपसमुच्चय है, उससे छोटा है, यानी मेरा जो सप्रांत है वह परिसर से बड़ा होने की वजह से ये इंटू बन गया है, अंतःक्षेपी फलन बन गया है। ठीक है, अब हमने कहा कि इसको ग्राफिकली भी देख लेते हैं। हम लोग क्या करते हैं, हमने यहां पर क्या करा, sin x का ग्राफ बनाया। साइन एक्स का ग्राफ कुछ आवर्ती फलन है तो रुकता तो है नहीं, ऐसे चलेगा वो। तो ये आपका शुरुआत होता है जीरो से, ये पॉइंट है आपका पाई बटे दो, यहां आ गया पाई, यहां आ गया थ्री पाई बटे दो, यहां आ गया टू पाई। ठीक है जी, यहां पर आपका आ गया minus pi by two, minus pi, minus का थ्री पाई बाई टू और माइनस का टू पाई। ग्राफ देख करके मुझे साफ पता चल रहा है कि ये फलन कैसा है, ये आपका मैनी वन है, और साथ ही साथ क्योंकि ये अपना परिसर एक और माइनस एक के बीच में ले रहा है तो हम बोलेंगे कि ये क्या है, मैनी वन और इनटू है। अब मैंने कहा कि प्रतिलोम फलन उन्हीं फलनों का हो सकता है जो एकाकी और आच्छादक हो। आच्छादक और एकाकी करने के लिए हम क्या करते हैं, हम इस फलन को ब्रेक करने की कोशिश करते हैं, यानी मैं इसके प्रांत को रेस्ट्रिक्ट कर देता हूं। मैंने इसके प्रांत को बोला कि आप माइनस पाई बाई टू जो दे रखा है यहां पर काट दें, और आप इसको पाई बाई टू पे भी काट दें। अगर आप सिर्फ इतने एरिया पे का, का ग्राफ देखेंगे ध्यान से, यहां से लेके और यहां तक का ग्राफ देखेंगे तो देखें कि इतने एरिया के अंदर आपका जो ग्राफ होगा वो एकाकी होगा। क्यों? क्योंकि वो सिर्फ एक बार ही कटेगा एक्स, एक्स की समांतर रेखाओं से। अच्छा, और अगर सप्रांत को मैं माइनस एक से एक कर दूं, अगर सप्रांत को मैं माइनस एक से एक कर दूं तो मेरा जो परिसर आएगा माइनस एक से एक वो सप्रांत के बराबर होगा। तो उस केस में जो मेरा साइन एक्स है वो क्या हो जाएगा, एक एकाकी और आच्छादक फलन हो जाएगा। यहां पर बच्चे कई बार ये भी पूछते हैं कि सर जरूरी है कि आप माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू करो, आप माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू ही क्यों करना चाहते हो? क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो साइन एक्स का परिसर है माइनस एक से एक वो पूरा अचीव हो जाए और फलन एकाकी भी रहे। देखिए मेरे मोटिव क्या है यहां पर, प्रांत को रिस्ट्रिक्ट करने का। प्रांत को रिस्ट्रिक्ट करने का जो मेरा कॉन्सेप्ट है, यानी मैं x के वो अंतराल को पकड़ना चाहता हूं जहां पर क्या हो कि मेरा जो परिसर आए sin x का वो तो पूरा माइनस एक से एक आ जाए, ठीक है, वो पूरा परिसर मेरा कहां से कहां तक आ जाए, माइनस एक से लेके एक तक आ जाए, ठीक है। और क्या करूं मैं, मैं इसको एकाकी बना लूं उसी केस में। यानी अगर मैं आपसे बोलता, या आप मेरे को देख के बता सकते हैं कि सर अगर आप पाई बाई टू से लेकर के और थ्री पाई बाई टू पे भी रोकते और आप अपने ग्राफ को सिर्फ यहां से लेकर यहां तक ही बनाते तो ये भी फलन माइनस एक से लेकर एक तक पूरा परिसर दे देता और साथ ही साथ ये एकाकी होता। तो ऐसे ही आप बोलते कि सर इसको आप आगे भी ब्रेक कर सकते थे, आप चाहते तो उसे minus three pi by two से और माइनस पाई बाई टू के बीच में भी ग्राफ बना सकते थे, और ये वाला जो ग्राफ होता वो भी कैसा होता, एकाकी और आच्छादक होता। इसका मतलब यदि फलन एफ ऑफ एक्स के प्रांत को मैं माइनस थ्री पाई बाई टू से लेकर और माइनस पाई बाई टू ले जाऊं, ठीक है, या माइनस पाई बाई टू से लेकर के और पाई बाई टू ले जाऊं, या पाई बाई टू से लेकर के थ्री पाई बाई टू ले जाऊं, इन सारे केसेस में जो मेरा ग्राफ बचेगा वो ग्राफ क्या होगा, एकाकी होगा। अगर प्रांत को, यदि फलन एफ ऑफ एक्स के प्रांत को हम इन अंतराल में ले जाएं, या है यानी हम यहां पर या तो इसको ले लें, या तो इसको ले लें, या तो इसको ले लें, या ऐसे जितने भी और आगे आ सकते हैं, क्योंकि हम तो आर पर चल रहे हैं, अभी हमारे वास्तविक संख्याओं की बात चल रही है, तो ऐसे तो आते ही जाएंगे बहुत सारे अंतराल। अगर लेते चले को रेस्ट्रिक्ट कर दूं तो साइन एक्स वन वन हो जाएगा, ठीक है। यानी मेरा फलन जो एफ ऑफ एक्स है उसको मैंने क्या कर दिया, उसके प्रांत को रेस्ट्रिक्ट करने से मुझे क्या फायदा मिल गया, मैंने उस फलन का जो, जो बहु एकाकी हो रहा था उसको मैंने एकाकी बना लिया, ठीक है। अगर आप यहां से लेके यहां तक का ग्राफ देख लेंगे तो आप एक्स एक्सिस के समांतर रेखाएं इसको एक ही बार काटेगी। अगर आप उसको माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में करेंगे तो भी एक बार ही रेखा काटेगी एक्स अक्ष के समांतर रेखाएं, या ऐसे पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू तक रोक दे, यहां पर पाई बाय टू से लेके थ्री पाई बाय टू तक रोक दे तो भी आपका ग्राफ क्या होगा, एक ही बार कटेगा, ठीक है। यानी आपका जो फलन है वो कैसा बन जाएगा, एकाकी बन जाएगा, ठीक है। अच्छा, हमने कहा दूसरा केस आप इसमें यह भी ले लो कि यदि फलन एफ ऑफ एक्स के सहप्रांत को, को माइनस एक से लेकर एक तक कर दे तो उपरोक्त प्रांत में f of x onto भी हो जाएगा। सही बात कह रहा हूं? अपन ने कहा कि ये प्रांत अपन क्या कर रहे हैं, हम इन प्रांतों को इन इस अंतराल में या इस अंतराल में या इस अंतराल में रेस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। अब अगर उस पर रेस्ट्रिक्ट कर दिया हमने, मान लो उनमें से कोई सा भी एक चुन लिया, ठीक है, और मैंने उसी समय पे सहप्रांत को आर की जगह पर माइनस एक से एक तक रेस्ट्रिक्ट कर दिया, ठीक है, तो हमारा जो फलन आएगा वो क्या हो जाएगा, वो एकाकी हो जाएगा और आच्छादक हो जाएगा। यानी इस अंतराल में, प्रांत के इस अंतराल में और सहप्रांत के इस अंतराल में जो मेरा त्रिकोणमितीय फलन है साइन एक्स, वो एक एकाकी आच्छादक फलन है, यानी कि वो प्रतिलोम फलन निकाल सकता है। इसका मतलब मैं क्या बोलने वाला हूं, अगर मैं आपसे बोलूं एफ का मान मैं माइनस तीन पाई बाई दो से लेकर के और माइनस पाई बाई टू तक ले लूं और आपके सहप्रांत को मैं माइनस वन से वन ले लूं, ठीक है, तो आपका एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, आपका f of x one one हो जाएगा, एकाकी हो जाएगा और आच्छादक हो जाएगा, यानी ऑन टू हो जाएगा। या आप उसको बोले कि सर आप एफ को माइनस पाई बाई टू से लेकर के और पाई बाई टू ले ले और सहप्रांत को माइनस एक से लेकर एक ले ले, और आपका जो एफ ऑफ एक्स आएगा वो क्या हो जाएगा, फिर से वन वन हो जाएगा इस इंटरवल में भी और ऑन टू हो जाएगा। या ऐसे आप जितने भी अंतराल और बना सकते हैं आप बनाते चले जाएं। तो यहां पर आपका फलन क्या है, प्रतिलोम फलन निकाल सकता है, यानी उसका इनवर्स जो होगा वो एग्जिस्ट कर जाएगा। अब अगर इनवर्स एग्जिस्ट कर गया तो आप उसका इनवर्स निकाल सकते हैं। अब उसका इनवर्स निकालने का जो तरीका है वो इनवर्स निकालने का तरीका क्या होगा, अगर मान लीजिए मैंने आपसे बोला कि मैं एफ का मान ब्लॉक करता हूं अपने आप को कहां से कहां तक, मान लीजिए मैंने एक और ले लिया पाई बाई टू से लेकर के और थ्री पाई बाई टू तक, और मैंने आपको सहप्रांत माइनस एक से एक तक दे दिया, तो आप बोलेंगे कि जो एफ ऑफ एक्स बराबर साइन एक्स है वो क्या बन गया बेटा आपका, वो बन गया आपका वन वन और ऑन टू, यानी वो इन्वर्टिबल है। इन्वर्टिबल का मतलब उसका प्रतिलोम निकाला जा सकता है। अब इसका प्रतिलोम निकालने का तरीका हम लोगों ने सीख रखा है कि हम f of f inverse x को x के बराबर हल करते हैं, यानी मैं आपको बोलूंगा कि sine of f inverse x जो है वो आपका क्या बन जाएगा, x बन जाएगा। और यहां से आप बोलोगे कि सर f इनवर्स x का जो मान आएगा वो साइन इनवर्स x आएगा, ठीक है। अच्छा, अब अगर f इनवर्स x का मान आपके पास क्या आ गया, साइन इनवर्स x, तो आपको यह भी पता है कि जब हम इसका प्रतिलोम फलन ज्ञात करते हैं तो जो ओरिजिनल फंक्शन आपको दे रखा है उसका जो आपका सहप्रांत है वो इस वाले का क्या बनेगा, प्रांत बन जाएगा, और इसका जो प्रांत दे रखा है किसका, फलन का, f का, वो f इनवर्स का सहप्रांत बनेगा। यानी अगर इसका इनवर्स आपने निकाला तो आपको बोलना पड़ेगा कि ये मान माइनस एक से एक से लेकर और कहां से कहां तक, पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू जाने वाला है। और आपका जो एफ ऑफ एक्स नया आएगा या जी ऑफ एक्स मान लेते हैं अपन, इसको जी बोल देते हैं, तो आपका जो जी ऑफ एक्स आएगा वो क्या आ जाएगा, साइन इनवर्स एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब जरा दोनों को एक बार ऑब्जर्व करो। ऑब्जर्व करेंगे आप तो पाएंगे क्या कि जो साइन एक्स है उसका इनपुट जो है वो कोण है। ये क्या है, ये एंगल्स है। तो जो साइन एक्स अपने अंदर इनपुट ले रहा है वो क्या ले रहा है, कोण ले रहा है, और यहां पर जो आउटपुट आ रहा है वो कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज आ रही है, कुछ अंक आ रहे हैं जो माइनस एक से एक के मध्य होने वाले, सही बात। लेकिन जब आप इनवर्स को ध्यान से देखते हैं तो आप ये पाते हैं कि उसका इनपुट कुछ अंक आने वाले हैं और उसका आउटपुट क्या आ रहा है, उसके आउटपुट कोण है। तो हम क्या बात समझ पाए कि जो साइन इनवर्स एक्स है, साइन इनवर्स एक्स है वो क्या है, उसको समझना पड़ेगा आपको, वो क्या है, वह कोण है। वो क्या है, वो कोण है। अब ये कोण कौन सा कोण है, ये वो कोण है, ये वो कोण है जिसे साइन एक्स में रखने पर, ये जो कोण आया आपका पूरा का पूरा, ये कोण क्या है? ये वो कोण है जिसे साइन एक्स पे रखने पर आपको x प्राप्त हो। आपको क्या प्राप्त हो जाए? X प्राप्त हो। ठीक है, आपने कहा कि सर मैं क्या इसका मतलब समझा नहीं, मैंने आपसे बोला बेटा x का वैल्यू वन ले लो। अब आप अगर x का वैल्यू वन रखोगे तो आपको मान निकालना है साइन इनवर्स वन का। तो साइन इनवर्स वन क्या है? ये वो कोण है जिसे आप साइन एक्स में जब डालें तो आपको वन मिल जाए। समझ में आ रही है मेरी बात? मैंने क्या बोला कि साइन इनवर्स एक्स क्या है? वो एक कोण है। कौन सा कोण है? उस कोण को यदि आप साइन के अंदर रख देते हैं, साइन एक्स के अंदर रख देते हैं, तो आपको एक्स प्राप्त होना चाहिए। तो मेरे से बोला गया कि भाई साइन इनवर्स वन का मान क्या होगा? तो मैं बोलूंगा साइन इनवर्स वन का मान क्या होगा? साइन इनवर्स वन का मान वो होगा जो साइन एक्स में कोई एंगल डाला जाए जो x बराबर क्या दे दे, वन दे दे। तो साइन इनवर्स वन का मान कितना आना चाहिए बेटा? पाई बाय टू, क्योंकि साइन के अंदर अगर आप पाई बाय टू दोगे तो वन आएगा। तो साइन इनवर्स वन क्या है? Sine inverse one is equals to pi by two आ जाएगा। ठीक है, तो साइन इनवर्स एक्स कौन है? इसका मतलब जो एक इंपॉर्टेंट बात आपको समझ में आई वो क्या समझ में आई कि आप कभी भी ध्यान दें इस बात को कि साइन इनवर्स एक्स जो है वो वन अपॉन साइन एक्स नहीं है। साइन इनवर्स एक्स जो है वो वन अपॉन साइन एक्स नहीं है। कई बच्चे बोलते हैं कि सर साइन की पावर जब आप टू लगाते थे तो उसको तो आप साइन स्क्वायर एक्स बोलते थे, तो साइन की power minus one x minus one लगा देंगे तो क्या हो जाएगा? तो वो साइन इनवर्स एक्स है, वो वन अपॉन साइन एक्स नहीं है, क्योंकि वन अपॉन साइन एक्स का मतलब होता है कोसेक एक्स, और कोसेक एक्स क्या लेगा? इनपुट में कोण लेगा, आउटपुट में न्यूमेरिकल वैल्यू देगा। और साइन इनवर्स एक्स क्या है? वो तो एक कोण है, तो कोण और न्यूमेरिकल वैल्यूज बराबर नहीं होने वाली है। ये बात समझ में आ रही है? इसका मतलब ये ध्यान देंगे कि साइन इनवर्स एक्स कभी भी क्या नहीं है, उसको इंटरप्रेट नहीं करेंगे अपन, वन अपॉन साइन एक्स है। ठीक है, तो अब यहां पर हम लोगों को ये बात समझ में आई कि यदि हम किसी बहु एकाकी और अंतःक्षेपी फलन को हमें दिया जाए तो हम उसके प्रांत और उसके सहप्रांत को रेस्ट्रिक्ट करके, छोटा करके हम उस फलन को एकाकी और आच्छादक में परिवर्तित कर सकते हैं, और जब वो एकाकी और आच्छादक हो जाता है तो हम उसका प्रतिलोम निकाल सकते हैं। ठीक है, अब यहां पर एक और प्रश्न जनरेट हुआ कि सर हम कैसे डिसाइड करें कि आखिर हमें ब्रेकिंग करनी कहां है? तो आपको जो ब्रेकिंग करनी है, यानी आपको ये जो कोणों के बीच में आपको फलन को रोकना है, ये कोण हमेशा न्यूमेरिकली लीस्ट होने चाहिए, यानी गणितीय रूप से, अंकीय रूप से उसे सबसे न्यूनतम मान को उठाना है। समझ में आ रहा है? इसका मतलब अगर मैं इतने सारे इंटरवल्स में अपने साइन एक्स को रोक करके एकाकी और आच्छादक बना सकता था, तो हमने जो उसका प्रिंसिपल यानी जो मानक मान लिया, वो मान हम क्या लेंगे, जो न्यूमेरिकली लीस्ट होगा, यानी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। अगर न्यूमेरिकली लीस्ट का मतलब पाई बाय टू, देखिए यहां पर शून्य से पाई बाय टू और शून्य से माइनस पाई बाय टू है। यहां पर आप देखोगे तो क्या हो रहा है, पाई बाय टू और थ्री पाई बाय टू तक जा रहा है, minus pi by three pi by two तक, ये पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू तक जा रहा है। तो इन सब में भी ये किया जा सकता था, लेकिन जब हमने प्रतिलोम वृत्तीय फलनों की बात करी तो हमने बोला कि आपको कोणों का चुनाव वो करना है जो न्यूमेरिकली लीस्ट हो, और उस न्यूमेरिकली लीस्ट इंटरवल के अंदर आपका जो त्रिकोणमितीय फलन है वो अपना पूरा परिसर आपको दे रहा हो। तो आपका चुनाव का तरीका क्या है? आपको चुनाव करना है किससे? प्रांत और सहप्रांत को आपको रोकना था। आपने बोला कि सर हम क्या चाहते हैं कि जो भी हमारे त्रिकोणमितीय फलन हमें दिए जाएंगे उन सारे त्रिकोणमितीय फलनों के अंदर क्या होगा, जो परिसर होगा वो परिसर ही हम सहप्रांत रखेंगे। पहला बात तो समझ में आ गया कि हम क्या करने वाले हैं कि जो भी हमारा त्रिकोणमितीय फलन होगा उसका जो पूरा का पूरा परिसर है उसे ही सहप्रांत मान लेंगे। अब ये जो आपने परिसर है जो उसका साइन एक्स का या मान लीजिए कॉस एक्स का या मान लीजिए सेक एक्स का जो परिसर आ रहा है, उस परिसर को लाने के लिए आपको जो एक्स का सबसे न्यूनतम अंतराल चाहिए उसको आप बोलेंगे क्या कि वो हम आपका प्रांत को रेस्ट्रिक्ट करने का एरिया पकड़ेंगे और वहां पर हम आपको एकाकी बनाने की कोशिश करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि जो मैंने आपसे बोला वो क्या बोला, आप चाहते तो पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू में भी ये काम कर सकते थे, लेकिन जब हम साइन एक्स की बात करेंगे बेटा तो हम क्या करेंगे, एफ में प्रांत को ब्लॉक करेंगे न्यूमेरिकली लीस्ट यानी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में। ऐसा क्यों कर रहा हूं? क्योंकि माइनस पाई बाय टू से लेकर और पाई बाय टू तक अगर आप रोकते हैं तो साइन एक्स अपना पूरा परिसर माइनस एक से लेकर एक तक दे रहा है। साथ ही साथ <coughs> जो अंतराल आप बात पकड़ रहे हैं वो अंतराल जो है वो न्यूनतम अंतराल है गणितीय रूप से, न्यूमेरिकली वो लीस्ट इंटरवल है नंबर्स में। देखा जाए तो गैप तो उतना ही है, पाई का गैप यहां पर भी आएगा पाई बाई टू से लेके थ्री पाई बाई टू तक में जो गैप आ रहा है वो भी कितने का आएगा, वो भी पाई का ही आ रहा है। लेकिन हम जो दिखने में सबसे छोटे अंक वाला अंतराल होगा, दिखने में जो सबसे छोटा अंक वाला अंतराल होगा जहां मेरा त्रिकोणमितीय फलन पूरा का पूरा परिसर दे दे अपना, हम उतना अंतराल पकड़ते हैं और उसको हम बोलते हैं क्या कि वो आपका रेस्ट्रिक्शन है किसका, डोमेन का। और यही आपका फाइनली क्या होता है, प्रिंसिपल रेंज कहलाता है। तो हमने क्या कहा कि हम साइन को ब्लॉक करेंगे माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू तक, और सहप्रांत को ब्लॉक कर दूंगा मैं कहां से कहां तक, माइनस एक से लेके एक तक। और जैसे ही मैंने एफ ऑफ एक्स बराबर साइन एक्स लिखा तो आप बोलोगे कि सर अब ये जो फलन है वो निश्चित तौर पर एक वन वन और ऑन टू फंक्शन है, यानी एकाकी और आच्छादक फलन है। और अगर ये एकाकी आच्छादक फलन है तो आप इसका इनवर्स निकाल सकते हैं, जिसे अपन बोलेंगे कि एफ इनवर्स एक्स जो आएगा वो माइनस एक से एक तक परिभाषित होगा, से लेकर कहां तक, <coughs> माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, और आपका जो एफ इनवर्स एक्स आ जाएगा वो इस केस में क्या आ जाएगा बेटा, साइन इनवर्स एक्स आ जाएगा। तो आप क्या कर रहे हैं, प्रांत और सहप्रांतों को रेस्ट्रिक्ट करके हर त्रिकोणमितीय फलन को आप किस में बदल रहे हैं, प्रतिलोम में बदलने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, ऐसे ही अगर अपन और समझे, मैं बोलूं आपसे कॉस एक्स का देखें ताकि हमें फील आ जाए। जैसे मैंने एफ आपको दिया रियल नंबर से लेकर रियल नंबर, ठीक है जी, और हमने एफ ऑफ एक्स ले लिया कॉस एक्स। अब इसको देखते हैं बेटा, हम हमने दिया फंक्शन दिया है real number to real number में और एफ ऑफ एक्स दिया है कितना, कॉस एक्स दिया है, ठीक है। अब मेरे को कॉस एक्स का ग्राफ बनाना पड़ेगा सबसे पहले तो, तो मैं कॉस एक्स का ग्राफ बना लेता हूं। कॉस एक्स का ग्राफ जीरो से शुरू कर लेता हूं मैं, जीरो से लेकर के ये ऐसे चला जाएगा आपका, ऐसे पीछे की तरफ चले तो ये ऐसे जाके ऐसे चला जाएगा। ये पॉइंट अपन मान लेते हैं कि ये माइनस टू पाई है, ये मान लेते हैं कि माइनस का थ्री पाई बाई टू है, ये वाला मान लेते हैं माइनस पाई है, मान क्या लिया है भी वही minus pi by two, zero, pi by two, pi, three pi by two और टू पाई। अब देखिए मेरा मोटिव क्या है, मेरा मोटिव है इस बहु एकाकी फलन को एकाकी बनाना, और एकाकी बनाते वक्त मुझे ध्यान क्या देना है कि मैं एफ इनवर्स के अंदर, या मैं इसको एकाकी बनाते वक्त क्या देना चाहता हूं कि जो मेरा परिसर आ जाए, मेरा परिसर किसका, एफ एक्स का परिसर, यानी रेंज ऑफ एफ जो आ जाए मेरी, वो निश्चित तौर पर माइनस एक से एक तक आ जाए, और बस वो एक ही बार पकड़ पाए माइनस एक से एक, यानी माइनस एक से लेके एक तक मेरा परिसर आ जाए। अब देखो मैं क्या कर सकता हूं, मैं अगर ब्लॉक करना चाहूं तो मैं शुरुआत कहां से करूं, देखिए यहां पर वो माइनस एक बन रहा है से लेकर यहां पर वो एक बन रहा है, यानी मैं ब्लॉकिंग ये वाली कर सकता हूं एक बार। तो ये अंतराल के लिए आपका x का जो इंटरवल है वो कहां से कहां तक जाएगा, या इसको भी देखिए पहले यहां से भी, कि आप इसको भी ब्लॉक कर सकते थे। इस अंतराल में देखें अगर आप, तो आपका ये वाला माइनस एक से एक से शुरू हो रहा है और नीचे जाकर के ये माइनस एक तक जा रहा है। तो आपकी x की जो ब्लॉकिंग है वो सबसे पहले तो मुझे दिख रही है कि माइनस टू पाई से लेकर और माइनस पाई तक ब्लॉक कर लो आप x को, ठीक है। उसके बाद फिर अपन ने क्या बोला कि हम x को ब्लॉक कर सकते हैं कहां से कहां तक, या और लगा रहा हूं मैं, या हम x को ब्लॉक कर सकते हैं कहां से कहां तक बेटा, माइनस पाई से लेकर के और जीरो तक कर सकते हैं, ठीक है। और और हम कहां ब्लॉक करें, अब आप देखो कि भैया आप जीरो से ब्लॉक कर लो और कहां तक ब्लॉक कर दो, पाई तक ब्लॉक कर दो। इस केस में भी पूरा परिसर आ जाएगा माइनस एक से लेके एक तक का, तो आप इसे ब्लॉक कर सकते हैं जीरो से लेकर और पाई तक ब्लॉक कर सकते हैं। और आप कहां तक ब्लॉक कर सकते हैं उसको आगे भी देखिए अगर अपन, तो आप उसको बोल सकते हैं कि सर हम पाई से लेकर के और टू पाई तक पर भी ब्लॉक कर ले तो, और आप इसको ब्लॉक कर सकते हो पाई से लेके टू पाई तक। ये वो अंतराल है जहां पर आपका जो फलन होगा एफ ऑफ एक्स वो एकाकी भी होगा, क्या होगा, एकाकी भी होगा, और साथ ही साथ वो अपना पूरा परिसर माइनस एक से एक आपको दे देगा। यानी अगर उस केस में मैं सहप्रांत को माइनस एक से एक रख दूं तो आपका सहप्रांत और परिसर बराबर हो जाएंगे और फलन आपका आच्छादक हो जाएगा। और इन अंतराल में क्योंकि फलन आपका एकाकी है तो ये प्रतिलोम वृत्तीय फलन बनाने के लिए रेडी हो जाएगा।
पर हमने बोला कि हम न्यूमेरिकली लीस्ट चुनेंगे, तो हमारे पास दो ऑप्शन है बेटा, एक तो है हमारे पास माइनस पाई से जीरो और एक है हमारे पास जीरो से पाई। ये दोनों ही न्यूमेरिकली लीस्ट है, लेकिन हम चुनाव किसका करते हैं, जीरो से पाई का, पाई का, क्योंकि हम जो हमारे चतुर्थांशों को देखते हैं वो चतुर्थांश कहां से शुरू होता है बेटा, जीरो से, फिर यहां आता है पाई बाई टू, फिर आता है पाई, फिर आता है थ्री पाई बाई टू और फिर आता है टू पाई। तो अगर आप माइनस पाई से जीरो चुनते तो आप कौन से चतुर्थांशों को चुनते, आप तीसरे और चौथे चतुर्थांश को चुनते। अगर आप देखो आप ऐसे करते हो तो ये आपका कैसा होता है, ये आप जो कोण को अगर आप एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में नापते हो तो उसे हम क्या बोलते हैं, धनात्मक, ठीक है। और यदि उन्हें क्लॉकवाइज नापते हैं तो वो हो जाता है ऋणात्मक। तो अगर आप उसको इस डायरेक्शन में नापते तो ये वाला आपका माइनस पाई बाई टू बनता और ये वाला आपका माइनस पाई बन जाता। तो आपको कौन से चतुर्थांश मिलते हैं, तीसरे और चौथे चतुर्थांश। हम क्या चाहते हैं कि हम न्यूमेरिकली लिस्ट पकड़े, तो हमने कॉस के केस में किसको चुना, जीरो से पाई को चुना। जीरो से पाई का मतलब कौन सा, यहां से लेके यहां तक का। अगर ये वाला अंतराल है तो पहला और दूसरा अंतराल आप इसके लिए चुनेंगे, ठीक है। तो अब अगर आपने ऐसा करा तो आप बोलोगे कि सर हमने f चुन लिया अपना जीरो से लेकर और पाई तक, और हमने अपने सहप्रांत को चुना अगर माइनस एक से एक तक, तो जो f ऑफ एक्स आपने हमें दिया था कॉस ऑफ एक्स, वो क्या हो गया, वो एकाकी और आच्छादक हो गया। अब वो अगर एकाकी और आच्छादक हो गया है तो क्या होगा, आप उसका इनवर्स निकाल सकते हैं, क्योंकि वो हो गया है आपका वन वन यानी एकाकी और आच्छादक यानी ऑन टू। तो आप इसका इनवर्स कैसे निकालेंगे, आप f of f inverse x को किसके बराबर रखने वाले हैं, x के बराबर, तो ये बनेगा cos of f inverse x बराबर x, तो f इनवर्स x बराबर आपके पास आ जाएगा cos इनवर्स x। और अगर इसको अपन नया फलन gx मान लें तो क्या होगा कि आपका g परिभाषित होगा कहां से कहां तक, माइनस एक से एक से लेकर कहां से कहां तक, जीरो से लेकर पाई। तो अब हमें यह समझ में आ गया कि प्रतिलोम वृत्तीय फलन अगर निकालने हैं तो त्रिकोणमितीय फलनों के प्रांत को और सहप्रांत को आपको छोटा करना है, रेस्ट्रिक्ट करना है, ठीक है। अब सहप्रांत का लॉजिक क्लियर हो गया, उसमें सहप्रांत हमेशा जो आपके त्रिकोणमितीय फलन का परिसर आने वाला है उसी को ही सहप्रांत मानना है, यानी वो सहप्रांत आपको रेस्ट्रिक्ट क्या करना है ये आपको पता चल गया। अब जब सहप्रांत आपको पता चल गया तो आपका मकसद क्या है कि हम प्रांत में x का वह अंतराल लेंगे जहां पर हमें पूरा परिसर मिल जाए और वह अंतराल न्यूमेरिकली लीस्ट हो, ठीक है। इसका मतलब अगर मैं आपसे पूरे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में बात करूंगा तो आपको मैं बता दूं क्या होने वाला है। देखिए ध्यान से कि साइन इनवर्स x, ठीक है, कॉस इनवर्स x Tan inverse x, cot inverse x, sec inverse x और कोसेक इनवर्स x, अगर हम इनके प्रांत के बारे में बात कर रहे हैं यानी x का मान, तो वो उनका sin x का परिसर होता है बेटा। ये किसका परिसर है? sin x का परिसर। तो cos x का परिसर क्या होने वाला है? वो आने वाला है माइनस एक से एक। tan x का परिसर क्या होता है? tan x का परिसर r होता है। tan x का परिसर क्या होता है? r। सारे वास्तविक अंक देता है tan x, तो इसका प्रांत क्या हो जाएगा? r। ऐसे ही cot x का भी r। अच्छा, sec x का परिसर क्या होता था? माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से लेके अनंत, ठीक है ना। तो यहां इसका प्रांत क्या आ जाएगा? X belongs to minus अनंत से माइनस एक यूनियन एक से लेके अनंत, और सेम टू सेम इसका भी आ जाएगा माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से लेके अनंत। मैं फिर से याद दिला दूं कि जो मैंने sine inverse x, cos inverse x, tan inverse cot, इन सबके जो मैंने प्रांत लिखे हैं वो वास्तविकता में sine x, cos x, tan x, cot x, sec x और cosec x के जो वास्तविक परिसर है उन्हीं को मैंने इनके क्या बना दिया है? प्रांत बना दिया है, ठीक है। अब इनका परिसर के बारे में बात करते हैं हम, इनका परिसर क्या आएगा, ठीक है। इनका परिसर हमें न्यूमेरिकली लिस्ट लेके आना है, तो ध्यान से देखना कि सब जो है यहां पर ध्यान देखना, हम तीन तीन के ब्रेक में मार रहे हैं। तीन नंबर जो है वो ये है, ये है और इसका भाई ये रहा। ये तीन साइन इनवर्स, टेन इनवर्स और कोसेक इनवर्स, ये तीनों जो चलते हैं वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू चलते हैं। कैसे चलते हैं? माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। कैसे? माइनस वन से वन दिख रहा है तो यहां पर आप लिख लो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ये परिसर है इसका, ठीक है, y belongs to. इसके बाद यहां देखो r जो है, r का मतलब क्या होता है? माइनस अनंत से प्लस अनंत, वो भी ओपन ब्रैकेट में, यानी छोटे ब्रैकेट में दोनों में माइनस अनंत और प्लस अनंत दिया जाता है। तो यहां पर क्या होगा कि y belongs to, मुझे ओपन ब्रैकेट में देना पड़ेगा माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू, ठीक है जी। यहां आप देखेंगे क्या कि माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत है, ठीक है। इसमें क्या हुआ, कुछ मानों को बीच में छोड़ दिया गया है, बीच में कुछ छूटा है, माइनस एक से एक के बीच का मान हमने छोड़ दिया, बाकी सारे मान हमने ले लिए, बोलो ठीक है। तो यहां पर भी आंसर कैसा आएगा, देखो y belongs to close bracket, क्योंकि माइनस वन और वन पे क्लोज लग रहा है, तो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू क्लोज होगा, और इन दोनों के जस्ट बीच में कौन सा नंबर है, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के जस्ट बीच में नंबर आता है शून्य, आप उस शून्य को हटा दे बस। तो ये आपका परिसर आ गया किसका, इन तीनों का परिसर आ गया। ऐसे ही अब अगर अपन बात करें किसके लिए, कॉस इनवर्स एक्स के लिए, तो ये जो चलता है cos inverse x, cot inverse x और सेक इनवर्स एक्स, ये जो तीनों है ये कैसे चलते हैं ध्यान से देखेंगे, ये चलते हैं जीरो से पाई। ये चलो को क्लोज ब्रैकेट है तो यहां पर मैंने क्या लगा दिया, क्लोज ब्रैकेट जीरो से पाई। यहां पर आर आ रहा है, यानी दोनों पर कौन से ब्रैकेट लग रहे होंगे, ओपन ब्रैकेट लग रहे होंगे, तो मैंने यहां पर बोल दिया y belongs to minus अनंत से, सॉरी y belongs to कितना आ जाएगा आपका जीरो से Y belongs to zero से पाई, और दोनों पर क्या लगा दिया, ओपन ओपन। यहां पर देखोगे क्या होगा कि माइनस वन और वन पे क्लोज तो लग रहा है लेकिन बीच के कुछ मानों को छोड़ा जा रहा है, तो आप यहां पर लिखोगे y belongs to close bracket में जीरो से लेकर पाई, और जीरो से पाई के बिल्कुल बीच में कौन सा अंक आएगा, जीरो और पाई के जस्ट बीच में आएगा पाई बाई टू, तो आप यहां पर माइनस करके क्या लिख देंगे, पाई बाई टू। तो ये आपके छह त्रिकोण इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के प्रांत है। प्रांत में कोई दिक्कत नहीं होती, प्रांत बहुत आसानी से ज्ञात हो जाता है। और परिसर में ध्यान रखेंगे कि sine inverse x, tan inverse x और कोसेक इनवर्स एक्स जो है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के मोड में चलता है, और बचे हुए कौन से, cos inverse x, cot inverse x और सेक इनवर्स एक्स जो होते हैं वो जीरो से पाई के मोड में चलते हैं। और आप यहां पर जो प्रांत लिखते हैं उनके ब्रैकेट के हिसाब से इनके ब्रैकेट लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उनके सारे प्रांत हैं और ये सारे क्या है, परिसर है। अब जरा इन पर हम कुछ मुख्य बातों की बात करेंगे बेटा, ध्यान से देखेंगे अपन। आप जरा ध्यान से देखें, पहले मैं एक बार बता दूं सारी चीजें, फिर मैं आपको सारे पॉइंट लिखवाऊंगा भी। आप जरा ध्यान से देखेंगे तो देखिए माइनस पाई बाई टू, मैं आपको पहले क्वाड्रेंट बना के दिखा देता हूं। ये अपना क्वाड्रेंट है, ये जीरो, ये आपका पाई बाई टू, ये पाई, ये थ्री पाई बाई टू और ये आ गया टू पाई, ठीक है, घूम के टू पाई बना लेगा। और अगर अपन इसको पीछे ले लें तो ये वाला आपका आ जाएगा माइनस पाई बाई टू, अगर आप क्लॉकवाइज में चलेंगे तो ये माइनस पाई बाई टू, ठीक है। अच्छा जी, अब जरा देखें, साइन इनवर्स वाला माइनस पाई बाई टू से और पाई बाई टू जाने के लिए तैयार है, यानी ये कौन से चतुर्थांश की बात करने वाला है, ये पहले चतुर्थांश में है और चौथे चतुर्थांश में है। ये दो चतुर्थांशों में बात कर रहा है अपने आप को, पहले और चौथे में, ठीक है। कॉस इनवर्स एक्स जो चल रहा है वो जीरो से पाई चल रहा है, यानी ये पहले और दूसरे की बात कर रहा है। ऐसे ये वाला पहले और चौथे की बात कर रहा है, ये वाला पहले और दूसरे की बात कर रहा है, ये वाला पहले और दूसरे की बात कर रहा है जिसमें वो पाई बाई टू को छोड़ना चाहता है, और ये वाला पहले और चौथे की बात कर रहा है। तो आप मजेदार बात देखेंगे कि या तो पहला और दूसरा सेलेक्ट हो रहा है या तो पहला और चौथा सेलेक्ट हो रहा है। इसका मतलब हर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में जो पहला चतुर्थांश है वो तो सब में कॉमन आने वाला है। ये बात क्लियर हो गई। अच्छा, जब हम पहले चतुर्थांश की बात करते हैं तो ये न्यून कोण होते हैं। कौन से कोण होते हैं? न्यून कोण। हम जानते हैं कि सारे त्रिकोणमितीय अनुपातों में यदि आप न्यून कोण रखेंगे, क्या रखेंगे? न्यून कोण रखेंगे, तो वो धनात्मक मान देगा। ठीक बात। यदि आप त्रिकोणमितीय अनुपातों में जीरो से पाई बाई टू के मध्य का कोई कोण रखेंगे तो जो आपको नंबर मिलेगा वो नंबर धनात्मक होता है। उस चतुर्थांश में सारे त्रिकोणमितीय अनुपात धनात्मक मान देते हैं। ठीक है। अच्छा, इनवर्स है क्या? इनवर्स वो कोण है जिसे साइन एक्स या किसी भी त्रिकोणमितीय फलन में डालने पर हमें एक्स प्राप्त हो जाए।
आपने बोला कि सर साइन एक्स के अंदर अगर हम x डाल देते हैं, वो भी कौन सा न्यून कोण, तो हमें धनात्मक मान प्राप्त होता है। तो यदि त्रिकोणमितीय अनुपात में धनात्मक मान डालेंगे तो हमें न्यून कोण प्राप्त होगा, क्योंकि एक दूसरे के क्या है, ये प्रतिलोम है। प्रतिलोम फलन में क्या बोल रहा हूं मैं, फिर से सुनो एक बार, मैंने बहुत अच्छे से समझा रहा हूं। मैंने बोला कि यदि त्रिकोणमितीय अनुपात में न्यून कोण डालोगे, त्रिकोणमितीय अनुपात में त्रिकोणमितीय अनुपात में न्यून कोण डालोगे तो धनात्मक मान प्राप्त होगा। अब ये जो डाला है वो इनपुट है और जो आया है वो आउटपुट है, किसका, त्रिकोणमितीय का, ठीक है। अब मैंने बोला कि इनवर्स में अगर आप धनात्मक मान डालोगे तो आपको कौन सा कोण प्राप्त होगा, न्यून कोण प्राप्त होगा। इसीलिए जब आप त्रिकोणमितीय ये आपके इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में x का मान धनात्मक डालेंगे तो आपको जो कोण प्राप्त होने वाला है वह न्यून कोण प्राप्त होने वाला है हर इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के लिए। इसीलिए फर्स्ट क्वाड्रेंट सबके अंदर क्या रखा गया, कॉमन रखा गया, ठीक बात। उसके बाद अब आप बात करो किसके लिए, कॉस की बात कर लेते हैं पहले। देखिए द्वितीय चतुर्थांश, क्योंकि कॉस कहां से कहां तक जा रहा है, एक तो जीरो से पाई बाय टू जा रहा है और एक फिर जा रहा है पाई बाय टू से लेकर पाई तक। जब वो पाई बाय टू से पाई जाएगा तो कॉस का जो मान आने वाला है वो ऋणात्मक। अब ध्यान से सुने, कॉस एक्स के अंदर यदि आप पाई बाय टू से पाई के बीच का कोई कोण रखते हैं तो आपका मान ऋणात्मक आएगा। यानी कॉस इनवर्स एक्स में अगर ऋणात्मक मान रखोगे तो जो कोण आएगा वो कहां होगा, जीरो से पाई के बीच में होगा। तो ऋणात्मक मानों के लिए sine inverse x, tan inverse x और कोसेक इनवर्स एक्स जाते हैं कौन से चतुर्थांश में, चौथे चतुर्थांश में, जो चलता है माइनस पाई बाय टू से लेकर और जीरो तक का, ठीक है। जबकि जो कॉस का परिवार है, कॉस, कॉट और sec inverse x, cos inverse x, cot inverse x और सेक इनवर्स एक्स, ये अपने ऋणात्मक मानों के लिए कहां जाएंगे, द्वितीय चतुर्थांश में जाएंगे। यानी अगर आपने एक्स का मान ऋणात्मक डाला तो ये वाला, ये वाला और ये वाला, कॉस इनवर्स, कॉट इनवर्स और सेक इनवर्स, ये तीनों कहां जाएंगे, द्वितीय चतुर्थांश में जाकर के आपको कोण देना शुरू कर देंगे, ठीक है। जबकि sine inverse x, tan inverse x और कोसेक इनवर्स एक्स आपको चौथे चतुर्थांश में कोण देंगे। यानी जो ये सेकंड और फोर्थ आ रहे हैं ये एक्स के ऋणात्मक मानों के लिए आ रहे हैं। एक्स के धनात्मक मानों के लिए तो क्या बात हो गई, फर्स्ट क्वाड्रेंट, बोलो बात समझ में आ गई। और एक्स के ऋणात्मक मानों के लिए एक परिवार, एक परिवार में तीन सदस्य, कौन कौन से, साइन इनवर्स, टेन इनवर्स और कोसेक इनवर्स, ये कहां जाएंगे, ये जाएंगे चौथे चतुर्थांश में। और कॉस इनवर्स, कॉट इनवर्स और सेक इनवर्स कहां पर जाएंगे, द्वितीय चतुर्थांश में जाएंगे। तो आप देखो मजेदार बात कि आपका जो थर्ड क्वाड्रेंट है ये कभी इस्तेमाल होता ही नहीं है। यानी पूरे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के अंदर जो हमने डिजाइन किया है, हमने इसको परिभाषित किया और इसे यूनिवर्सली जब एक्सेप्ट करवाया तो हमने क्या कहा कि आप, आप प्रांत को रेस्ट्रिक्ट करने वाले हैं और वो भी न्यूमेरिकली लीस्ट में करने वाले हैं। तो हमने कुछ चुनाव इस तरीके से किया कि हम कभी किसको ना चुने, थर्ड क्वाड्रेंट को कभी ना चुने। यानी आपका पाई से लेके थ्री पाई बाई टू के बीच में कभी कोई एंगल नहीं निकलना है। आपका एंगल या तो फर्स्ट सेकंड में निकलेगा या तो फर्स्ट फोर्थ में निकलेगा, थर्ड क्वाड्रेंट यूज होना ही नहीं है। ठीक बात हो गई। इसका मतलब आपको यह बात अच्छे से मन में बिठा लेनी है कि थर्ड क्वाड्रेंट का हमारा कोई काम नहीं है, क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट अगर आप ले लेते ना बेटा तो गड़बड़ क्या होती कि साइन जो है वो ऋणात्मक लेने के लिए चौथे में भी जा सकता था और तीसरे में भी जा सकता था, तो वो बहु एकाकी बन जाता। एक्स के एक्स का कोई मान, मान लीजिए आप साइन एक्स का मान माइनस वन बाई रूट टू चाहते हैं, साइन एक्स का मान minus one by root two, तो वो तो आप फोर्थ क्वाड्रेंट में भी एक्स का एंगल डाल देंगे तो भी आ जाएगा और थर्ड क्वाड्रेंट में भी आ जाएगा। और हम ऐसा चाहते नहीं है कि एक्स के दो मानों के लिए वाई का एक मान आए, वरना वो बहु एकाकी हो जा रहा था। तो हमने उसको बचाने के लिए क्या करा, हमने थर्ड क्वाड्रेंट को उड़ा, उड़ा दिया। अब हमने क्या बोला कि आप फर्स्ट और सेकंड और फर्स्ट और फोर्थ में खेलें, और आप देखें कि उसी तरीके से आपका पूरा परिसर डिजाइन किया गया है। यहां पर आपको जो प्रांत है इसमें कोई दिक्कत नहीं है। त्रिकोणमितीय फलनों के जो प्रांत थे, परिसर थे, उन्हीं को ही इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का प्रांत बना दिया है। जो आपका ट्रिग्नोमेट्री का परिसर था वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का प्रांत बन गया है, और यही इनवर्स का कॉन्सेप्ट भी था।